question number one आपके सामने है कि laughing gas किसको कहते हैं यह आप से पूछा गया है ठीक है तो यहाँ पे अगर हम देखें options आपका दिया हुआ है nitrogen, nitrous oxide, nitrogen per oxide और nitric oxide ध्यान रखना है closely related हैं यह options तो जो nitrous oxide है option B यह आपका correct answer बनेगा nitrogen यह nitric oxide में confused नहीं होना है nitrous oxide है ठीक है ध्यान रखना है आगे बढ़ते हैं बाकी जो भी student आप में से paid batch join करना चाहता है तो आपको यह जो नीचे whatsapp number दिख रहा है इस पे आप contact कर सकते हो और paid batch join कर सकते हो जो महाँ पे crash courses available है उनको आप कर सकते हो जल्दी जल्दी आपका सब कुछ repair होगा dinosaur was a तो क्या था dinosaur मचली पक्ची रेंगने वाला या फिर इस्तंधारी तो dinosaur जो था वो क्या आप यहाँ पे लगाओगे mammal था ठीक है क्योंकि रेंगने वाला इस्तंधारी reptile तो नहीं होगा dinosaur वो जो चलने वाले थे आपने देखा होगा जो आपकी movie एक थी I don't able to remember it but वो जिसमें बहुत बड़े बड़े dinosaurs थे वो एक जिसका लंबी सी वो गर्दन होती है हना और एक होता है वो जो सबको खाता रहता है तो dinosaur आप देखते हो वो क्या थे इस्तंधारी थे mammals थे ठीक है याद रखना है third option नहीं होगा fourth option होगा remember it आगे बढ़ते है next question आपसे पूछ रहा है कि the unit of electric current is तो electric current की unit क्या होती है वो आपको बताना है देखो electric current की unit को क्या बोलते है empire ओके याद रखना है confused नहीं होना है आगे important है remember it general science में आपसे ये पूछा जा सकता है the largest revenue source in India is तो इंडिया में अगर हम largest source की बात करेंगे तो option जो आपका second है that is income tax आएकर सबसे जादा income यहीं से आता है ठीक है revenue जो है इंडिया का यहीं से ध्यान रखेंगे important question है एक यह हो गया और एक है वो service sector वाला question अगर आप लगतार classes कर रहे हो तो आपको याद होगा ठीक है क्योंकि service sector है वो agriculture sector नहीं है ठीक है बाकी यहाँ पर आगे बढ़ते है name of the first talkie film in India तो first talkie film देखो दो question बनते हैं कि पहली mook film जो मतलब mute थी उसमें कुछ voices वगेरा नहीं थी बस actions थे ठीक है जैसे चार्ली चैपलीन आप देखते हो तो उसमें वो बस act करते हैं ठीक है और उससे आपको हसाते हैं कुछ उस तरह की जो movie थी सबसे पहली उसका नाम था राजा हरीश्चन बट उसके बाद एक movie आई जिसमें sound आया तो वो पहली movie जिसमें sound था ये पूछेगा तो आलम आरा उसका नाम है और अगर पूछे पहली mook film या mute film तो आप कोगे राजा हरीश्चन देखो इसको याद कैसे करना है ना आलम आरा में आपको कुछ ना कुछ अलारम का sound नहीं आ रहा है अलारम आरा अलारम क्या करता है बोलता है उसकी voice होती है कुछ ना कुछ चाहे आप mobile में लगा लो चाहे आप वो जो watches होती है उसमें लगा लो तो वो क्या करते हैं sound करती है तो first sound वाली तो alarm ब आगे बढ़ते हैं, questions अगर आपको पसंद आ रहें तो make sure like करके और class को पूरा attend करने के बाद आप comment box में comment करके ज़रूर बताएं अच्छा आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यह चीज़े बता देता हूँ कि यह हमारा paid batch available है तो आप इसको ले सकते हो और बहुत ही बहतरीन तरीके से यहाँ पे आपको preparation करवाई जा रही हर एक subject की detail में study और relevant content to the point बाते करी जाती है कुछ भी फालतों की कुछ भी extra चीज़े नहीं और यहाँ से पढ़ने के बाद आपको सिर्फ और सिर्फ entrance exam में ही नहीं आगे आने वाले दिनों में जब आप किसी competitive exam में बैठोगे वहाँ पे भी आपको यह content याद आएगा इस तरीके से पढ़ाय जा रहा है और बाकी जो e-book है यह भी आप ले सकते हो इसमें तो आपको पूरा निचोड दिया गया है reasoning, mental ability, computer और current affairs भी आपको इसमें अब दिया जा रहा है तो e-book जिसने नहीं लिया है वो ले सकता है बाकी यह complete course जो quality batch हमारा नंदी असर है वो अभी भी आप join कर सकते हो कम समय में आपको ज़्यादा output मिलेगा और पूरी-पूरी बहतरी तयारी यहाँ पे होगी तो next question है आपका विश्नु शर्मा की यह book बहुत ज़्यादा पूछी जाती है याद रखना है बहुत important book है which of the following book is authored by विश्नु शर्मा तो पंच तंत्र, मेकदूत, रुबैयत, याफिर का माईनी तो अब सभी को पता होगा कि जो पंच तंत्र है option one is your right answer विश्नु शर्मा जी के दोरा लिखी गई है और बहुत ज़्यादा पूछी जाने वाली पुस्तक है book है, याद रखना है अगला question, heartbeat in fever becomes बुखार में हिर्दे की गती हो जाती है तो क्या हो जाती है, तेज हो जाती है, धीमी हो जाती है असमान हो जाती है, uneven या फिर इन में से कोई नहीं, उप्रोक्त में से कोई नहीं none of the above तो इसमें अगर आप correct answer देखोगे तो जो आपका heartbeat होता है न, वो fever के समय तेज हो जाता है, तो faster is the right answer here आगे बढ़ते हैं next question है in the नागपुर session of the congress in the year 1920 who among the following moved the main resolution on non-cooperation 1920 में Congress के नागपुर अधिवेशन में, निम्न में से किसने असयोग आंदोलन के प्रस्ताव को प्रस्तूत किया था, तो correct answer आपका बनेगा, C.R. दास थे वो, ठीक है, याद रखना है important question है और देखो, आपको ये नहीं सोचना है कि कोई question बहुत easy है तो आप सोचोगे कि यार ये तो बहुत easy है, और कोई question बहुत हाड़े तो आपको कि यार कितना hard है यार इतना थोड़ी आएगा आपसे better चीजों को देखा है आप अब पढ़ रहे हो हम पढ़ाते हुए आ रहे हैं और कुछ देखा है कुछ notice किया है कुछ observe किया है तब हम आपको questions करवा रहे हैं examiner आपको किस तरीके का question देगा ये हमको नहीं पता है वो जो level होगा वो हमको नहीं पता है, वो तो paper देखने के बाद ही पता चलेगा क्योंकि आप तयारी करते हो तो आपको ये नहीं पता होते कि क्या level आने वाला है बट आप पढ़ते सब कुछ हो चाहे वो easy हो चाहे वो hard हो तो पढ़ना सब कुछ है बाकी जो भी level रहेगा exam का उस हिसाब से हम paper को करेंगे ये thinking होनी चाहिए आप लोगों की next question है a black hole is a एक black hole क्या होता है contracted star with intensive gravitational pull गंभीर गुरुतवा करिशन के खिचाव की कारण सिकड़ा हुआ star ही black star कहलाता है option one correct answer बनने वाला है ठीक है आगे बढ़ते है next question है हालेज कमेट या हेले कमेट कितने साल में एक बार दिखाई देता है तो ये 76 years में एक बार दिखाई देता है static portion है याद रखना है आगे बढ़ते है the total surface area of earth is तो earth का total surface area पूछा जा रहा है तो 510 million square kilometer याद रखना है total surface area है अर्थ का next question in which city first law university in India has been established भारत में किस शहर में प्रथम विधी विश्विद्याले स्थापित हुआ तो correct answer आपका बनेगा option C बैंगलूरू correct answer है ठीक है first law university प्रथम विधी विश्विद्याले बैंगलूरू में ही स्थापित किया गया था next question पे चलते हैं वो आपसे पूछ रहा है की who was the first man to go into space अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम व्यक्ती कौन है तो Valentina Vladimir Titov Musa Menorov या फिर Yuri Gargin एक बार इस question को आप पढ़ोगे और यह आद रहेगा Yuri Gargin इसका correct answer है remember it okay next question in India law day is observed every year on तो जिस दिन हमने सम्विधान को adopt किया था signed किया था वही ही यहाँ पे आपको date याद रट नही है that is 26th November तो हम यह question आपके सामने रख रहे है देखे यहाँ पे chief guest in Republic Day 2023 में कौन था तो option C Abdel Fateh LCC यह Egypt के है यह भी ध्यान रखना है आपको यह हमारे chief guest थे next question आप से पूछ रहा है कि यह जो make America great again यह किस ने दिया था slogan तो यह slogan ना अभी जब Donald Trump आये थे प्रेसिडेंट यह जब जो है इन्होंने बोला था अमेरिका के प्रेसिडेंट तभी उस समय इन्होंने यह चीज बोली थी तो ध्यान रखना है Donald Trump से यह related है बाकी बहुत लोग बोलते रहते हैं यह सब चीज़े ठीक है नेक्स्ट कोशन हम देखते है बैंक बोर्ड ब्यूरो अफ इंडिया के जो है चेर पर्सन या चेर मैन कौन है तो आप सभी को बताए कि सर अमबेटकर जी तो अभी है नहीं जीजे थॉम्सन भी अभी है नहीं राजनाज सिंग जो है वो डिफेंस मंत्री है तो यहाँ पे भानू प्रताब शर्मा एकी ऑप्शन बनता है तो यही करेक्ट आंसर होना चाहिए तो येस यू आर राइट ठीक है आगे बढ़ते हैं जली कट्टू बिलॉंग्स टू ये जली कट्टू जो है ये किस स्टेट से रिलेटेड है अच्छा जली कट्टू में होता क्या है ये आपको मैं होमवर्क दे रहा हूँ जरा देखना और बताना कमेंट बॉक्स में कि इसमें क्या होता है ठीक है तो जल्ली कट्टो belongs to वैसे आपको याद रखना है तमिल नाडो से ही ये बिलॉंग करता है ध्यान रखना है इंपोर्टेंट कोशन है बार बार पूछा जाता है नेक्स्ट यहाँ पर आपका कोशन है कि जो ब्रिक है न ये चार कंट्रीज का एक ग्रुप था बट इसको एक और फिफ्थ स्टेट ने जॉइन कर लिया और वो फिफ्थ स्टेट कौन सा है वो आपको बताना है पहले जब ब्रिक बना था तो वो आपका बना था चार स्टेट से बट फिर कुछ सालों बाद में एक स्टेट और जुड़ गया तो वो state कौन सा था ये बताना है आपको सभी को पता होगा कि वो है South Africa क्योंकि हम क्या बोलते हैं Brics B-R-I-C-S तो 5th state आपका है South Africa Next यहाँ पे आपसे पूछा गया है Sound can travel through Gases only, Solid only अब देखे यहाँ से आपका जो है जो हिंदी है वो भी मैंने रख रखा है जो static GK का portion है उसमें मैंने हिंदी में आप देख सकते हैं ऐसे रख रखा है और जो current का portion है उसमें आपको जो है जो सिर्फ English का था उसमें रखा था ठीक है और वो भी मैंने हिंदी में बताया तो इतना तो आपको समझ में आया ही होगा sound can travel through तो आपको याद रखना है solid liquid gases हर एक medium से यहाँ पर answer बन जाएगा ठीक है यहाँ पर next question अगर हम देखें which of the following was the chairman of the drafting committee of the constitution of India निमलिकित में से कौन भारत के समविदान की drafting committee का अध्यक्ष था तो इसका correct answer आपका बनेगा सभी को बता है Dr. Ambitkar साब ठीक है option 3 is the right answer next question का answer पहले ही दिख गया है but कोई नहीं important question है ध्यान रखना कि हमारा जो समविदान है हमारा जो Indian constitution है उसमें हमारे पास 22 languages mentioned है ठीक है 22 languages दी गई है वरतमान में कितनी भारती भाषाओं को स्थान दिया गया हमारे भारती समविदान में तो 22 भाषाओं को ठीक है अगला question है आपका कि the term of the president is five years पांच साल का कारेकाल होता है president का कबसे जब वो nomination करता है तबसे या elected declare होता है तबसे या जब उसको court upheld करती है उसका election तबसे या फिर office में जब enter करता है तबसे तो option C यहाँ पे सही होगा जब वो पदबार ग्रहन कर लेता है उस दिन से पांच साल गिने जाते हैं तो enters upon his office उस time से उस president के पांच साल गिने जाते हैं question बड़ा तगड़ा था याद रखना है ठीक है the federal system of India has been borrowed from the constitution of जो भारत में आपको संगिय विवस्था देखने को मिलती है वो किस देश की या किस country की समविधान से हमने लिया है इंडिया ने लिया है तो यह लिया है हमने option 3 that is Canada के समविधान से constitution से ठीक है आगे अगर हम देखें who founded the communist legal theory तो communist legal theory की बात हो या communism की बात हो मार्क्स का नाम आपको याद रखना है तो option A is the correct answer कार्ल मार्क्स and angles यहाँ पे correct answer बनेगा ठीक है communist legal theory वही next question की बात करें ऐसा प्रधान मंतरी किस प्रधान मंतरी ने अपने शाचन काल में संसद का सामना नहीं किया तो वो थे आपके चरण सिंग चौधरी चरण सिंग नाम याद रखना है next question आपसे पूछ रहा है कि which of the following does not find place in the constitution of India तो again आपके लिए एक homework कि finance commission का article क्या है election commission का article क्या है public service commission का article क्या है आप लोग बताओगे अब मैंने तीन चीज़ बोल दिया है कि इन तीनों का article आपको बताना है नीतियायोग का नहीं बोला क्यों क्योंकि नीतियायोग mention ही नहीं है और क्योंकि mention नहीं है तो यही तो हमारा answer बनेगा कि इसके पास constitution में कोई जगा नहीं है this is not a constitutional committee this is not a constitutional organization ओके तो ध्यान रखना है नीतियायोग हमारा constitution में mention इसका नहीं है यह question अच्छा देखो घुमा के पूछा गया है हमने कई बार करवाया यह question की जो सती प्रता है ना उसको 1829 में remove करा गया था तो अब आप और William Bentick थे वो जिनोंने remove किया था अब यहाँ पर देखो क्या पूछ रहा है कि which of the following steps was taken by the British authorities in India in 1829 British प्रादिकारियोद्वारा भारत में 1829 में निमलिकित में से कौन सा कतम उठाया गया तो आप जब first वो पढ़ोगे ना तब ही आपको पता लग जाएगा कि 1829 सती प्रता हटाई गई थी William Bentick के समय पे तो यही आपका correct answer बनेगा ठीक है question मैंने देगा मैंने का यार यह तो बड़ा जीब सा question लग रहा है बड़ जब option देखा तो मैंने का हाँ सती प्रता तो हटाई गई थी यही तो answer यही आपका answer बनेगा ठीक है तो गबराना नहीं है जो आपने पढ़ा है उस पर विश्वास रखना है revision रख करना है हर एक चीज का question को ध्यान से पढ़ना है और options भी देखने है ठीक है चार के चारो options देखने है तब जाके अपने answers पे आना है ऐसे नहीं कि आपने first question पढ़ा और answer मार दिया गलत हो सकता है यहाद रखना है which of the following disease is caused by virus and transmitted by mosquito तो निमलिखित में से कौन सा रोग विशाडू के द्वारा होता है तथा मच्छरों से फैलता है तो correct answer आपका बनेगा malaria भी हो सकता है यह चीज ठीक है यहाँ पे जो आपकी options दी है उसके साब से yellow fever correct option बनेगा ठीक है आगे बढ़ते हैं देखो यह next question है which of the following हरपन sites is known for rice cultivation तो हरपा केंदर के निमलिखित स्थालों में से कौन धान की खेती के लिए जाना जाता है तो आपका lotal correct option बनेगा याद रखना है ठीक है नेस्ट आपका question है which of the following tools were used by the people of mesolithic age तो जो mesolithic age के people से वो यहाँ पे छोटे छोटे पत्थर थे ना उससे हथियार बनात जाते थे इनको micro lits से भी भी बोला जाता है ठीक है micro lits भी बोला जाता है तो option c correct option यहाँ पे answer बनेगा next question Megasthenes इनकी famous book Indica उसका नाम है किसके दरबार में आए थे ये तो चंदर गुप्त मौरिया के दरबार में आए थे याद रखना है ना आपको okay a person who reserves themselves तो यह previous year question है English का आया था a person who reserves themselves उसे हम क्या कहते हैं तो एक important wise clever introvert इसमें introvert correct option होगा introvert वो होता है जो अपने आप में reserve रहता है चीजों को बोलता नहीं है किसी के सामने रखता नहीं है उसके अंदर होती है चीजे but he or she cannot react at that time he or she cannot express at that time वो यहाँ पे कहलाता है introvert ठीक है आगे बढ़ते है excessive desire for stealing मतलब चोरी करने की जो desire होती है उसको हम क्या कहते हैं stilomania, theftomania, kleptomania या फिर all तो कुछ students यहाँ पे चले जाएंगे theftomania के साथ कुछ students चले जाएंगे all के साथ but correct answer यहाँ पे बनेगा kleptomania याद रखना है important question है आप से भी आने वाले दिनों में पूछा जा सकता है English जैसे subject में अभी GKK भी कुछ है don't worry okay the one who talks very much जो बहुत ज्यादा बाते करता है उसे क्या कहते है talkative, loquacious, reticent, both A and B तो यहाँ पे correct answer क्या हो जाएगा talkative तो होता ही है जो बहुत ज्यादा बाते करता है but loquacious भी होता है loquacious is a very good word जो पूछा जाता है जो की बोला जाता है जो बहुत ज्यादा बाते करे खुल के बाते करे उसे हम कहते है तो both A and B is the right answer here आगे बढ़ते हैं next हमारा question है one who talks to oneself जो खुद से बाते करे उसे क्या बोलते है one who talks to oneself उसे क्या बोलते है तो जो खुद से बात करता है उसे हम कहते हैं solilocky ठीक है solilocky spelling भी ध्यान रखेंगे क्योंकि sometimes आपसे जो spelling errors के question भी बूछा जाता है कि इसमें से किस word की spelling गलत है वो बताइए somnambulist भी आपको याद रखना है जो नींद में चलता है उसे हम कहते हैं somnambulist और यहां पर एक आपसे पूछा गया था expect और accept का difference तो expect क्या होता है आप बोलोगे कि expect होता है expectations अलग होती है और acceptance अलग होता है ठीक है accept आप किसी का proposal accept कर रहे हो समझ सकते होगे very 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 clearly हा न बहुत अच्छे से तो जब proposal accept या propose करते हो वो होता है आपका accept वाला चीज़ लेकिन expect आपका वो होता है जब आप किसी से सोचते हो कि यार मेरे को वो चीज़ बोली जाए या आप सोचते हो कि जो आपकी father है कि father साब आपको कुछ ज़्यादा पैसे दें और फिर जब आपको अगर कम पैसे भी मिलते हैं तो आप वो चीज़ accept कर लेते हो I hope यह difference समझ में आ रहा होगा आपको ठीक है आगे बढ़ते हैं यहाँ पे देखो यह कुछ CEO मैंने आपके सामने रखे हैं लास्ट टाइम यह CEO पूछे गए थे जब तो match of the following की तरह पूछे गए थे उसमें आपको HDFC, Axis, SBI और CE और और भी कई सारे bank ICICI भी था शायद और चार दे दिये थे persons के नाम और उसमें match the following करवा रहा था कि इसमें से कौन सा person किस bank का CEO है तो current में जो भी CEO है अपनी place को hold करें वो मैं आपको बता दे रहा हूँ कि जो HDFC bank के CEO है इनका नाम है सशीधर जगदीशन Axis bank के CEO का नाम है अमिताब चौधरी SBI के chairman का नाम है दिनेश कुमार खारा और CEO जो नीती आयोग के हैं important है BVR सुबरमन्यम इनका नाम है याद रखना है important है Railway minister पूछा गया था कौन है तो बहुत सारे students इसमें Piyush Patil पे confused होंगे but actual answer is option number A that is Ashwini Vaisnav याद रखना है आपको boss ठीक है मुद्रा राक्षस के लेखक पूछे गए थे कौन है तो आपको option A या B में confusion हो सकती है but इसमें अगर हम correct answer की बात करें तो मुद्रा राक्षस written by option number A that is Vishak Datt के द्वारा ये लिखी गई है next question आपसे पूछ रहा है कि monkey pox discovered in सबसे पहले monkey pox की discovery 1958 में हुई और ये Denmark जो city है वहाँ पर ये पाया गया था अगर हम इंडिया की बात करें तो first time इसको केरला में देखा गया था और ये last year की बात है जब ये current में चीज चल रही थी news में चल रही थी चीज़े और वहीं से कोशन उठा था हमने इस पे कोशन पहले करवा दिया था तो चलिए अब यहाँ पे हम dice के कोशन भी देखे पूछे गए थे आपसे ठीक है dice का भी कोशन पूछा गया था आप अगर reasoning की class देखोगे तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा ये एक आपके सामने simple interest का बहुत ही simple सा कोशन पूछा गया था इसमें आपसे बोला गया कि simple interest आपको बताना है अगर 10% पर कोई amount इंवेस्ट किया गया है दो साल के लिए तो आप कहोगे 10% से 2 साल के लिए मतलब हो जाएगा 20% और 20% अगर हम 6000 का निकालेंगे तो हमारा आजाएगा 1200 रुपए ठीक है तो इस तरीके से आपका यहाँ पर 1200 रुपए आंसर होने वाला है ओके आगे बढ़ते हैं CI का भी कोशन आया था तो ध्यान रखेंगे CI के भी concept आपको पता होना चाहिए compound interest का चक्रवद्धी ब्याज का ठीक है यह आप से CM के बारे में भी पूछा गया था कि Chief Minister जो है वो हिमांचर प्रदेश के कौन है तो अभी मैंने जो प्रेजेंट में है वो आपको बताया है उसका आंसर यहाँ पर आपको याद रखना है सुक्विंदर सिंग सुक्ष होने वाले है CM हुआ, Governor हुआ ऐसे सबी कुछ हमने अपनी जो E-Book में जो हम Current Affairs की दे रहे हैं उसके साथ में E-Book के साथ में ही तो वहाँ पे आपको इस सब चीजे Cover Up मिलेंगी Subsidiary Alliance की बात करें तो Subsidiary Alliance का जो Concept है वो कौन लाया था तो ये भी हमने करवाय था और पूछा भी गया था ये प्रिवेस येर जो CVT का एक्जाम हुआ था तो ये जो Subsidiary Alliance का Concept है ये वेलजली, Lord वेलजली लेकर आए थे याद रखना है आपको, ठीक है आगे बढ़ते हैं हरपन Civilization में वो कौन सा Metal है जो नहीं पाया गया था तो Iron, Gold, Bronze या All तो अधिकतर लोग यहां पे Gold टिक करके आएंगे बट Actual Answer इसका हो जाएगा Iron Iron वो ऐसा धातु है जो नहीं पाया गया था हरपन Civilization में उसका साक्षे उसका जो कहते हैं न कि वो जो साक्षे होता है Evidence होता है वो नहीं मिला था तो हरपन Civilization में Iron क्या कोई भी यहां पे Evidence नहीं था Oldest Oil Refinery पूछी गई थी आपसे तो Oldest Oil Refinery की अगर हम बात करें तो यह जो डिगबोई है यह आपका Correct Answer बनेगा आसाम की यह Refinery है आपको याद रखना है Population Census से Quotion बना था तो पूरी Dedicated Video Population की जो भी Quotions बनते हैं वो हमने करवा रखा है GK की Playlist में आप खोज ले ना ठीक है तो Population Census की बात करें कि कितने साल के Gap में होता है यह तो यह जो जनगरना होती है यह आपकी 10 साल के Gap में होती है ठीक है तो यह आपको याद रखना है 2011 में होई थी फिर 2021 में ओके आगे पढ़ते है Iron Ore इसमें से कौन सा Iron Ore है आपसे यह पूछा गया था तो Bauxite तो Aluminium का Iron Ore है बट यहाँ पे अगर हम Hematite की बात करें तो यह आपका Ore है किसका Iron का तो यह Quesन भी पूछा गया था आगे हम बात करें कि Suze Canal जो है वो क्या Connect करती है किसको किस से Connect करती है Red Sea को Mediterranean Sea से Red Sea को Pacific Ocean से Red Sea को Indian Ocean से या फिर किसी भी Port को Connect नहीं करती है कुछ भी Connect नहीं करती है तो Correct Answer अगर आप देखोगे तो Suze Canal जो है वो Red Sea को Mediterranean Sea से Connect करती है बहुत Important यह Canal है दोनों ही चीज़ा आपको याद रखनी है कैसे भी गुमा फिर आके Question पूछ सकता है ठीक है Next आपका Question है राखी गड़ी राखी गड़ी आपकी कहां पर देखने को मिलती है जो हरपन की Valley Civilization की एक साइट है यह तो यह गुजरात में लोथल में हर्याना में या फिर उत्तरप्रदेश में तो याद रखना है जो राखी गड़ी यह साइट है यह आपको हर्याना में देखने को मिलती है Confused नहीं होना है ठीक है आगे हम देखें तो First Buddhist Council आपकी कहां पर हुई थी तो चार Buddhist Council हुई थी चारो का प्लेस चारो में जो President था जो राजा था उन सभी का नाम आपको पता होना चाहिए First की बात करें हम तो आपको याद रखना है राजगीर में यह प्लेस का नाम है जहां पर आपको यह जो First Buddhist Council है वो हुई थी Question आपकी स्क्रीन पर है Great Stupa at Sachi is at तो Great Stupa जो आपका Sachi में है वो कहाँ पर देखने को मिलता है तो यह Question आपको बहुत easy हो गया जब आपको यहाँ पर Sachi word दिख गया क्योंकि Sachi कहा है मद्यप्रदिस में है, सभी को पता है Option B is the right answer अपने आपको चेक करते हुए चलिए कि आपको कितने Questions आ रहे हैं कितने Questions आप बना पा रहे हो अगला यहाँ पर Question है Last Morian Emperor was तो Last जो है Morian Emperor की बात करें कौन था ब्रिहत रत Option D correct answer बनेगा याद रखना है हर एक Question आपके लिए important है Next Question 75th Amendment 75th Amendment आपका किस से related है यहाँ पर आपका State Level Rent से related है यह 75th Option B जो है आपका Municipality यह आपका related है 73rd Amendment से और जो Option B है Option A है Municipality वो आपका related है 74th Amendment से तो यह दोनों ही बहुत जादा important है वो आपको जरूर से याद रखना है 75th वाला भूल जाओ चलेगा लेकिन 73, 74 नहीं भूलना है आगे बढ़ते है 61st Amendment एक important amendment है जिसने changes लाया क्या voting age में उसने change लाया था कि भाई अब 21 नहीं अब 18 साल का भी जो बच्चा है अगर adult है तो वो यहाँ पे voting दे सकता है उसके पास voting right है तो voting age में change किया गया था 21 से 18 कर दी गई थी यह आपको ध्यान रखना है 61st Amendment से ओके आगे बढ़ते हैं next question आपका है कुरुक्षेत्र आप सबी ने सुना है बट यह है कहाँ पे गुजरात में महरास्टर में कानपूर में या फिर हर्याना में चो कुरुक्षेत्र अगर हम बात करें यह आपका पढ़ता है option D that is हर्याना में next question battle of कुरुक्षेत्र is believed to have been fought for मतलब कितने दिनों के लिए कुरुक्षेत्र का जो लडाई थी वो लड़ी गई थी battle of कुरुक्षेत्र तो यह आपका correct answer बनेगा option B that is 18 दिनों तक कुरुक्षेत्र की लडाई लड़ी गई थी आगे बढ़ते हैं पाली में प्राकरत में या फिर पर्शियन में तो भगवत कीता याद रखना है आपकी लिखी गई थी option A that is Sanskrit language में originally next question मनुस्मृती मनुस्मृती किस चीज से deal करती है laws से कानून से statecraft से economics अर्थसास्त से या फिर social order तो यहाँ पे option A laws बहुत सारे इसमें laws हैं rules हैं ये करो ऐसे होगा वो करो ऐसे होगा उस चीज के बार में मनुस्मृती deal करती है economics economics अर्थसास्तर किस के दोरा लिखी गई है आपको पता होना चाहिए पता है तो comment box में comment करके जरूर से बताएगा आगे बढ़ते हैं next है आपका who founded partly putr तो partly putr की स्थापना किस ने की थी तो option D यहाँ पे उदाइन correct answer बनेगा याद रखना है important question है विक्रम एरा की बात करें तो किस BC को हम यहाँ पे विक्रम एरा कहते हैं 58 BC, 57 BC 78 BC या फिर 79 BC तो विक्रम एरा जो है वो आपका 58 BC को हम विक्रम एरा कहते हैं याद रखना है next question father of history आप से पूछ रहा है कौन है इसमे father of history तो history के, civics के, geography के, economics के यह सब father आपको पता होना चाहिए, पूछ लेता है उपर-उपर ठीक है, तो history के हम बात करें Herodotus, option A correct answer है याद रखना है आपको next question आपका history is past politics statement के भी question आते हैं, तो जो history is past politics, जो statement है यह किस ने दिया है, यह दिया है, option A, C ले ने, okay next question है, आपका history repeats itself यह किस ने बोला है, यह बोला है, आप देख सकते हो option B, that is Karl Marx ने, ठीक है next question है, आपका carbon dating system was first developed by तो जो carbon dating system है सबसे पहले किस ने develop किया था, यह आप से पूछ रहा है, तो correct answer आपका बनेगा option A, that is Libby ने next question जातक कता हैं, जो आपको देखने को मिलती है, जातक tales के बारे में देखने को मिलता है यह किस से related है, जैनिजम से बुद्धिजम से, पारसी से, या फिर शत्रिय से तो जो जातक कता हैं, यह आपका related है, option B, that is बुद्धिजम से, confused नहीं होना है जैनिजम नहीं, जातक कता हैं, बुद्धिजम से याद रखना है next question है, अस्ट द्याई अस्ट द्याई किस ने compose कीती, या अस्ट द्याई की जो लेखक हैं, वो कौन है, तो कार्लमार्क्स, मिनेंडर, पानिनी, कोटिल्या correct option, यह आप से बनेगा option A is the right answer पानिनी ने जो है, अस्ट द्याई की रचना कीती, compose किया था next question है, मालवी कागनी मित्रा, composed by again एक important book आप से पूछी जा रही है मालवी कागनी मित्रा, यह किस के द्वारा compose की गई, तो आप कहोगे यह compose की गई है, काली दास के द्वारा, option A is the right answer for this question next हम बढ़ते हैं, अगला हमारा है Lord Buddha got enlightened ग्यान की प्राप्ती बुद्धा जी को कहां पे हुवी थी तो ग्यान की प्राप्ती बुद्धा जी को हुवी थी कहां पे, बोध गया में B for बुद्धी, B for बुद्धा B for बोध गया तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो, option B correct answer यहाँ पे आपका बनेगा चचनामा की बात करें ये किस language में लिखी गई थी, वो language बूछ रहा है तो चचनामा अगर आप देखोगे तो ये आपकी Persian language में लिखी गई थी, originally ठीक है original content आगे हम बात करें तो Lothal is at Lothal आपको कहाँ भी देखने को मिलता है तो Lothal जो है ये एक important in this valley site है गुजरात में ये बंदर गाहा है, Lothal नामक आपको देखने को मिलता है important है, यहाँ से question बनता है, बारवार बनता है याद रखना है हर अपन civilization को जो है कब develop किया गया था, discover किया गया था ठीक है हर अपन civilization को कब discover किया गया था साहनी करके एक हैं जिन्होंने यहाँ पे 1921 में दैराम साहनी दैराम साहनी जी ने 1921 में discovery की थी किसकी हर अपन civilization की next हम देखें which of the following is the Indus Valley civilization site found in Uttar Pradesh, Uttar Pradesh में आपको इन में से कौन सी जो site है वो आपको Uttar Pradesh में देखने को मिलती है तो जो आपका option A है आलमगीरपूर यह आपको देखने को मिलता है Uttar Pradesh में एक Indus Valley site जो हमें Uttar Pradesh में देखने को मिलती है यहाँ पे next question आप से पूछ रहा है कि महावीर स्वामी जी का जो जन्म है वो कहाँ पे हुआ था बुद्धा जी का कहाँ पे हुआ था लुंबिनी नेपाल में और महावीर स्वामी की बात करें तो इनका जन्म हुआ था option B वैशाली में next question 24th तीर्थांकरा कौन थे रिशबनात अरा शीतला या फिर पार्शवनात 24th तीर्थांकर पूछ रहा है आपको 1st भी पता होना चाहिए आपको 2nd भी पता होना चाहिए तो इसमें यहाँ पे हम बात करें 24th तीर्थांकर option D पार्शवनात है ठीक है पार्शवनात next question है 1st Buddhist Council आपकी कहां पे हुई थी राजगिरह, पाटली पुतर कौशामभी या फिर वैशाली यह जो 1st Buddhist Council है यह आपकी हुई थी option A that is राजगिरह में so that's it class कैसी लगी चरूर से बताइएगा बाकि यहाँ पे आपको मैंने whatsapp number शो कर रखा है जो भी students अभी उस offer को लेना चाते हैं, जो offer वाला batch है वो join करना चाते हैं तो इस पे अभी whatsapp करके अपनी तयारी को शुरू कर दिजे सोचना विचारना बंद कर दिजे ठीक है, और एक जगा ticker पढ़ेंगे, तब ही सफलता मिल पाएगी otherwise भटकते रहोगे और आज ये, कल वो तो ऐसे वीडियोस देखने से कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा, एक वीडियो चार वीडियोस देखने से कुछ नहीं होगा आपको लगतार पढ़ना पढ़ेगा continuously पढ़ना पढ़ेगा, revision करना पढ़ेगा, mock test देना पढ़ेगा हर एक subject पर अपनी पकड़ बनानी पढ़ेगी, हर एक topic पढ़ना पढ़ेगा जो आपकी entrance purpose से important है so whatsapp number आपको दे रखा है free playlist जो है वो भी बता दी paid वाला जो offer है वो भी बता दिया अब भी अगर आप तैयारी ना कर पाओ, तो ये आप ही responsible होगे उसके लिए और कोई नहीं, जो हमारा motive है वो ये, कि हम अगर आपको 10 minute की भी class दें तो उसमें से content फसना चाहिए वो content कहीं ना कहीं student को फाइदा होना चाहिए, वो 10 minute student के wait नहीं जाने चाहिए बस useful और relevancy content, यहां पर हमारी पहचान है, पिछले दो साल से selections देते आ रहे हैं, तैयारी करवाते हुए आ रहे हैं selection दिया है, selection दिलाएंगे, बड़ बशरते आप उस तरीके की मेहनत करो, जो हम चाहते हैं और आपके लिए तो हम मेहनत कर ही रहे हैं फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ था, मैं हिंदी में ही बोल रहा हूँ, ठीक है तो यह 1526 इसवी में हुआ था, 1526 AD में next question है आपका iron man of India हम किसे बोलते हैं iron man of India, यह आपका जब हिंदी में बनेगा ना तो भी यही लिख किया आएगा कि iron man of India किसे कहा जाता है तो इसका correct answer बनेगा क्या option D अगर आप कहा रहे हो तो गलत हो जाओगे option A is the right answer सरदार वलब भाई पतेल correct answer बनेगा, ओके moving on, next question पे हम चल रहे हैं father of history आप से पूछ रहा है कि father of history किसे कहा जाता है, तो options आपके सामने है so correct answer आपका या बनेगा option C that is Herodotus को हम father of history बोलते हैं H, H, दोनों में common है तो आप इससे याद रख सकते हो, ठीक है history का पिता किसे कहा जाता है Herodotus को, ताज महल जो आपको पता है कि शाजाहने बनवाया था किस नदी के किनारे बनवाया था आगरा में बनौया था लेकिन किस नदी के किनारे, गंगा नदी के किनारे यामुना नदी के किनारे, सरस्वती नदी के किनारे या सतलज नदी के किनारे और जिन strengths को लग रहा होगा कि सर ये तो बहुत हलके questions हैं, तो भ혈 आप मैंने बोला तो हर एक class करो तब आपको पता चलेगा क्योंकि हम आपको ढराने के लिए या आपको खुश करने के लिए नहीं पढ़ा रहे हैं हम इसलिए पढ़ा रहे हैं ताकि आपका selection हो हम इसलिए पढ़ा रहे हैं ताकि आप जो questions पढ़ो उससे आपको फायदा मिले आपके entrance exam में वो questions मिले तो easy भी रख रहे हैं और hard भी रख रहे हैं और moderate भी रख रहे हैं बट जो main चीज है कि relevancy रख रहे हैं हम जो पिछले 2 साल से हम follow up करते आ रहे हैं relevant content पड़ा रहे हैं जो आपके लिए important है ताज मेल की बात करें यमुना रिवर के किनारे है option भी याद रखना है आपको यह जो classes हैं जितना आप देखोगे जितनी बार देखोगे उतनी बार आपके दिमाग में चीज़े बसती जाएंगी और आपके दिमाग में long time तक रहेंगी तो फिर आप entrance exam में जब देऊगे entrance exam तो confusion नहीं होगा ठीक है यह maximum students का question आता है कि sir मैंने पढ़ा तो आपकी class बट वहाँ पे जब question आया तो मैं confused हो गया तो भाई revision करो confusion नहीं होगा ओके गितांजली यहाँ पे किसकी famous writing है रबिंदरनाट टैगोर की आपको याद रखना है जलिया वाला बाग जब कांड हुआ था 1919 में तो रबिंदरनाट टैगोर ही थे वो जिन्होंने यहाँ पे गितांजली के लिए जो इनको award मिला था noble award वो इन्होंने वापस कर दिया था यह भी याद रखना है कौन से कांड के बाद जलिया वाला बाग मैसेकर जलिया वाला बाग कांड के बाद 1919 में ठीक है प्रेजेंट सीजयाई की बात करें तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आपके प्रेजेंट में कौन है तो यह है आपके ऑप्शन नंबर सी डाट इस दीवाई चंद्रचूड धनंजय यहां पर इनका नाम है धनंजय चंद्रचूड और यह 50 नंबर के हैं यह भी आपको याद रखना है क्योंकि कोशन यहां से भी बन सकता है कि अभी जो प्रेजेंट म करवाया है तो मैंने बोला है कि भाई नीती का जो फुल फॉर्म है वह आपको याद रखना है क्योंकि इसमें हो सकता है आपसे फुल फॉर्म पूरा-पूरा पूछ ले हो सकता है आपसे पूछे एन का मतलब क्या है आई का मतलब क्या है ठीक है तो इसमें आपका टी का अगला कोशन हम देखते हैं planning commission कब आया तो planning commission को ही change करके यहाँ पे नरेंदर मोधी साहब ने एक जनवरी 2015 को नीति आयोग का formation किया था लेकिन planning commission जो उसके father साहब है किसके नीति आयोग के father साहब है ठीक है नीति आयोग का पिता कह सकते हो तो planning commission 1950 में आया था 1950 में ये भी आपको याद रखना है दोनों ही यहाँ पे planning commission और नीति आयोग के जो important dates है ये important है याद रखना है next आपका पूछ रहा है LM Singh V committee जो है ये आपकी कब आई थी तो LM Singh V committee 1909, 1989, 1986 या 1978 तो LM Singh V committee जो है ये आपकी आई थी option number C is the right answer 1986 में यहाँ पे ये committee आई थी अच्छा एक question में आपको ये homework के लिए ले रहा हूँ जो आपको दिख रहा है option A 1909 तो 1909 को हम किस नाम से बुलाते हैं ठीक है Kelsford Reform, Minto Model Reforms या फिर भगत सिंग Reforms, Hindustan Republic Reforms किस नाम से बुलाते हैं ये आपको बताना है ठीक है क्योंकि important है Next हम देखते है 73rd Amendment आपका किस से related है municipality से, पंचायती राज से, localization से या urbanization से तो ये जो आपका 73rd Amendment है ये related है पंचायती राज से और 1993 भी आपको इसका year याद रखना है 74th वाला जो था 73rd के बाद 74th वाला तो वो था आपका municipality से related ठीक है 1993 वो भी उसका year same था याद रखना है boss आगे बढ़ते हैं next आपका question है कि जो आप LPG cylinder आपके जो मदर हैं वो kitchen में यूज करती होंगी आप भी यूज करते होगे कभी-कभी चायवाय बनाने में हाना और तो उसमें जो है maximum quantity में कौन सी gas भरी रहती है तो LPG cylinders होते है liquid petroleum gas यहाँ पे आपको याद रखना है इसका full form है और जो इसका answer है व Harold Damoder model तो कई सारे model थे लेकिन उनमें से एक अगर हम Harold Damoder model की बात करें तो यह आपका किस five year plan से related है यह आपको बताना है first five year plan second five year plan third five year plan या fourth five year plan तो जब Harold Damoder की बात करेगा यह आपका first वाले से related है और जब महलनोबिस model की बात करेगा तो वह आपको second model से related है तो दोनों ही आपको याद रखना है कि first वाले से H Harold Damoder H पहले आता है तो first H तो first model Harold Damoder model ठीक है फिर H के बाद M आता है तो M model जो है वो second second जो five year plan था वहालनोबिस model से related था इस तरीके से आपको यहाँ पर याद रखनी है चीज़े आगे हम देखें तो DPSP taken from which of the following country तो इन में से किस के समविदान से इंडिया ने भारत ने DPSP का concept लिया था तो DPSP Directive Principles of State policy इसका full form है बहुत ज़्यादा important question है बार बार पूछा जाने वाला option नमबर ए आयर्लैंड से हमने यह जो है लिया था DPSP का concept तो याद रखना है किस article में आपको यह देखने को मिलता है और कौन सा part है यह यह भी आपको बताना है ठीक है मैं already करवा चुका हूँ तो आपको देखते हैं कि कौन यह student is question का answer करता है जो मैं आपसे पूछ रहा हूँ और ऐसे ही नहीं पूछता हूँ जो important चीज़े होती है वही पूछता के लिए नहीं पूछता हूँ यह सब मत सोचना ठीक है comment करवाने के लिए मैं नहीं पूछता just कि आपको वह चीज़े याद रहे मत करना comment जिसको अगर ऐसा कुछ लग रहा है ठीक है बट जो मैं बता रहा हूँ वह एक बार आप गूगल जरूर कर लेना ठीक है ताकि आपक बारत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत करता है तो अगर आप देखे तो प्रेशिडेंट जाए यह सभी को होपांट करता है अगी क्योंकि प्रेसिदेंट जो है वो CJI Chief Justice of India को भी अपॉइंट करता है 50 नमबर के अभी हमारे धनजय वाई चंद्रचूड या डीवाई चंद्रचूड है 50 नमबर के 50 नमबर की गवर्णर रांदी बेंट पतेल है एलेक्शन कमिशनर राजीफ कुमार है ये भी आपको याद र तो आई होप सो आपने यहां पे आंसर इसका पकड़ लिया होगा तो देखते हैं आप इसका किसका आंसर सही है ऑप्शन डी जो है आपका गुल्फ करेक्ट आंसर होने वाला है अगर आपका गुल्फ सही आंसर आपने चुना था तो आप एक नमबर जरूर अपने आपको जाएए और जो गलत हो तो वहां पे आप अपना जीरो भी जरूर दीजे ठीक है अभी से जब आप आप अनसर रहेंगे तो आपको रिजल्ट दिखेगा कि थौटी नमबर में से आपके कितने मार्क से स्कोर हो रहा है और इसी साब से आपको कितनी मेहनत करनी है तो यहां प अगर हम देखें तो कैनेडा कप आपका किस से लिटेड़ है आपके किस स्पोर्ट से लिटेड़ है कैनेडा कप क्रिकेट होकी फुटबाल या फिर गोल्फ तो सही आंसर इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन नमबर डी गोल्फ अगेन जिसे मैंने अभी आपको बताया कि गोल्फ के बहुत सारे और भी कप हैं तो वो सबी आपको देखने को मिलेंगे एक कंप्रीट विडियो होने वाली है एक अंप्रीट टेस्ट होने वाला है तो किसी भी नैशनल पीजी या फिर किसी भी उनिवस्टी कॉलेज के अंटरिंस एक्जाम में नेक्स यहाँ पर देखें तो वाकर कप इस रिलेटेड टू विच आफ दे फॉलिइंग वाकर कप आपका किस से रिलेटेड है यहाँ पर बताना है आपको क्रिकेट होकी फुटब सब कुछ कंटेंट आपको फ्री आफ कॉस्ट रहा है और आगे भी प्रवाइट करते रहेंगे ज़रूर जोइन करें अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन जबाएं और वीडियो को लाइक ज़रू करतें आपका यहाँ पर अगें गोल्फ से रिलेटेड है नेक्स यहाँ पर देखते हैं फ्रेंच ओपेड डूविच ऑफ फॉलोइंग जो फ्रेंच ओपेड होता है हर साल तो यहाँ पे किस स्पॉर्ट से रिलेटेड है क्रिकेट लॉन टेनिस बैडमिंटन या फिर गोल्फ आप लोग यहाँ पे लॉन टेनिस और बैडमिंटन में कंफिज हो सक और I hope so कि यहां पे आप अपने marks जरूर नोट कर रहे हैं कि अगर सही आंसर है तो एक number और गलत आंसर है तो zero जब यह पूरे class end हो जाएगी उसके बाद में आप comment करके ज़रूर देगा कि आपका marks कितने बने हैं ठीक है वेट रहेगा सब का मैं बार-बार बोल रहा हूं नेक्स यहां पे question देखते हैं तो Malaysia open जो है आपका वो किस से related है? किस sports से related है? Malaysia open ध्यान रखेगा यह कुछ different है different sports से related है जैसे कि French open, Australia open, Wimbledon open, US open यह सब आपका table tennis से related है बट यहां पे Malaysia open जो है न यहां को किस से related है? तो option number C badminton से related है इसलिए ध्यान रखेगा कुछ different है और different चीज़े ही पूछते हैं आपके exams में विजे हजारे trophy किस से related है यहां पे आपको बताना है? विजे हजारे trophy किस से related है? फुटबॉल, cricket, होकी या फिर गॉल्फ तो यहां पे अगर हम सही answer देखें तो विजे हजारे trophy आपका cricket से related होने वाला है, option B correct answer हो जाएगा नेक्स्ट यहां पे Davis Cup is related to which of the following? डेविस कप आपका किस से related है? कौन से sports related है? आप्शन सापकी screen पर हैं cricket, lawn, tennis, badminton या फिर गुल्फ तो डेविस कप की बात करें, I hope so आपको answer पता चल गया होगा और नहीं पता चल ला है, तो अब पता चल जाए यहां पे आपका lawn tennis सही answer होने वाला है, अच्छा एक चीज़ मैं आपको और बोलूँगा कि जिनका सही हो रहा है, उनका तो confidence build up हो रहा है, very good और जिनका गलत हो रहा है, तो आपको confidence lose करने की जरुद नहीं है, ठीक है, don't lose your confidence, दिरे दिरे सब चीज़े हो जाएंगी, अगर आपको नहीं आ रहा है, तो अब आप ध्यान रखे कि यह सब चीज़े, अब आपको पता हो गई है, कि हाँ, कौन सा कप किस से लिटर है, तो अब आप इस चीज़ को revise करिये, और फिर से यह test दीजे, फिर देखे कि कितना marks बन रहा है, ठीक है, तो जिनको नहीं आता है, उनको भी आजाएगा, बट प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, पस आजाएगा आपको भी, don't worry about that, okay, so demotivate नहीं होना है, already आपको motivate रहना है, बस मै बाद में, तो number, यहाँ पे तो next question देखें, Wellington, Wellington Cup, जो है आपका, W, E होगा यहाँ पे, Wellington Cup is related to which of the following, cricket, tennis, lawn tennis, या फिर hockey, या फिर golf, तो Wellington Cup, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, किस से related है हमारा hockey से related होने वाला है, Wellington Cup, आगे बढ़ते है, Wimbledon Cup, अभी मैंने आपको इसका बताया था, किस से related है, आप से अभी को पता चली गया होगा, क्योंकि अभी मैंने repeat किया था question, तो आपका, lawn tennis से related है, ठीक है, Australian Open, French Open, US Open और Wimbledon Open, यह सब ही किस से related है, lawn tennis से, फिर से repeat, I repeat again, Australian Open, French Open, Wimbledon Open and US Open, यह सब lawn tennis से related है, ध्यान रखेगा, नेक्स यहाँ पे देखें, तो ध्यान चन ट्रॉफी is related to which of the following, ध्यान चन जो ट्रॉफी है, वो किस से related है, options आपकी स्क्रीन पर, again, cricket, lawn tennis, hockey and golf, तो ध्यान रखना है, तो ध्यान रखना है, जो ध्यान चन हमारी ट्रॉफी है, वो किस से related है, option number C, होकी से related होने वाली है, important question है, ध्यान रखेगा, travel and core cup, जो travel and core cup है, यह हमारा, किस sports से related होने वाला है, किस इस्पोर्ट की फिल्ड में दिया जाता है ट्रैवन कोर कप टेबल टैनिस लॉन टैनिस बैडमिंटन या फिर गोल्फ तो जो सही आंसर यहां पे आपका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नमर एट टेबल टैनिस यहां पे आपका होने वाला है रिलेटेड किस से ट्रैवन कोर कप से आगे बढ़ते हैं सुल्तान अजलन सा कप मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहां रखना है आपको सुल्तान कप होकी से रिलेटेड हैं आगे बढ़ते हैं नेक्स यहां पर देखें तो अगा का खान कप अगा खान कप जो है वो किस से रिलेटेड है क्रिकेट लॉन टैनिस होकी यह गोल्फ तो अगर हम बात करें जो आपका यह अगा खान कप है यह भी किस से रिलेटेड होकी से रिल आपको इरानी ट्रॉफी किस से लिटेड है फुटबॉल से, क्रिकेट से, हौकी से या फिर गोल्फ से तो ध्यान लटना है तो यहाँ पे हमारी इरानी ट्रॉफी है तो यह किस से लिटेड है ध्यान लटना है नेक्स्ट, रोवर्स कप is related to which of the following, यह सब important है, मैं बार बार कहा रहा हूँ, आप लोग जो seriously पढ़ रहा है, वो तो very good और जो seriously नहीं पढ़ रहा है, बैस सीरिस हो जाओ, एक एक नंबर आपकी merit उपर निचे कर देगा, और फिर जो आपने college की priority होना, दी है, जो CUT में या फि यहाँ पे लिए, आपके लिए applied है, और आपके entrance पर पूरा focus ली, हम यहाँ पे determined होकर आपके entrance example जो भी pattern आता है, उसके इसाब से सारे questions आपको prepare करवा रहे हैं, तो रोवर्स कप अगर हम बात करें, तो यह आपका related है, football से, curling cup, curling cup किस से related है, is related to which of the following, curling cup, तो यहाँ पे धियान रखना है, curling cup आपका related है, football से, आगे हम देखें, तो wisdom trophy is related to which of the following, तो आपको धियान रखना है, wisdom trophy जो है, वो आपका related है, cricket से, आगे हम देखें, तो यहाँ पे merdeka cup, जो है, आपका किस से related है, धियान रखना है, आपको ज संelf यहांपे is f rigteenviron meditate स है Kkar और कि यहांप पर रिल्टेड है पोस्टोस ट्रॉफ्ष रोफिया कि यहांपें फुटबॉल सब्सक्रन कुप अगर बात करें तो c यह यहांब का फुटबोर से अगे थॉमिस कप किले जाए थौरमस माप अपका रिल्टेड ऐ के next Durand Cup किसे लेटेड है, football, lawn tennis, hockey या फिर golf, football, lawn tennis, hockey या फिर golf, तो दियान रखना है आपको, option number 1, football से लेटेड है, हमारा Durand Cup, आगे बढ़ते हैं, FIFA World Cup किसे लेटेड है, बहुत असान question of this video, of this class, तो यहां पर आपको दियान रखना है, football से लेटेड है, सबी को बता होगा, रंजी ट्रॉफी कप is related to which of the following, रंजी ट्रॉफी जो कप है, वो किसे लेटेड है, तो cricket से लेटेड होने वाला है, ध्यान रखना है आपको, Sophia Cup कि अगर हम बात करें, तो Sophia Cup जो है आपका किस से लेटेड है, तो Sophia Cup कि अगर हम बात करें, तो ये आपका related है, option number C, badminton से, दान रखेगा important question है, आगे हम देखें, तो यहाँ पे सहारा Cup आपका किस से लेटेड है, तो सहारा Cup यहाँ पे related है, cricket से, CK NIDU Trophy, CK NIDU Trophy की बात करें, तो ये किस से related है, तो CK NIDU Trophy आपका related है, cricket से, चंदरगुप्त ओवर्थ्रोन दा पावर ओफ दा डैश एट मगद, ठीक है, तो चंदरगुप्त ने किस की पावर को ओवर्थ्रोन कर दिया था मगद में, तो correct answer आपका बनेगा नंदाज थे वो, आगे हम देखें, तो next question हमारा पूछ रहा है, जो चित्ता गॉंग आर्मरी है, यह जो चित्ता गॉंग आर्मरी रेड पड़ी थी, उसमें यहाँ पे जो related person है, वो कौन से हैं, तो correct answer आपका बनेगा, आर देंदू देस्तिदार, आर देंदू देस्तिदार, ओके, आगे बढ़ते हैं, अभी हम सिर्फ question answer करेंगे, बाकी थोड़ा सा वीडियो के end myth, मैं आपको कुछ चीज़े बताऊँगा, तो ध्यान रखना है वो चीज़े, बाकी महनत full to होनी चाहिए, अब बहुत कम समय हैं, तो ध्यान रखेंगे, जे एन नहरू रोट, तो जवाहलाल नहरू ने क्या लिखा था, ये आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है, कौन सी बुक इसमें से लिखी थी, maximum students इसमें से all answer टिक करके चले आएंगे, और गलत answer हो जाएगा, correct answer आपका बनेगा, a bunch of letter, जो option number A है, ये भी आपको ध्यान रखना है, काली दास की ये जो है, रचना है, ध्यान रखना है, मालवी कागनी मित्रा, next question देखें, sea of poppies की बात कर रहा है, written by, किसके दुवारा लिखी गई है, sea of poppies, तो correct answer इसमें से क्या होगा, that is option C, Amitabh Ghosh, आगे बढ़ते हैं, next question है, गुडी पढ़वा, ये आपका एक festival है, ठीक है, cultural festival है, ये किस state से related है, ये आपसे पूछा जा रहा है, तो अगर हम देखें, गुडी पढ़वा, ये आपका related है, option D, that is महारास्ट, आगे हम बढ़ें, तो next question हमारा पूछ रहा है, कालबेलिया, ये जो है folk dance है, folk की spelling गलत हो गई, ल होगा, तो folk dance है, किस state का, तो जो कालबेलिया है, ये folk dance है, R for Rajasthan का, RRR नहीं, ठीक है, Rajasthan है, ये कालबेलिया, याद रखना है, related है, नेक्स कॉशन आपका पूछ रहा है, देव माली, इस दा हाइस्ट माउंटेन पीक ओफ, जो देव माली है, वो कहां की हाइस्ट माउंटेन पीक है, ये आप से यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो देव माली की अगर आप बात करेंगे, यह आपकी Odisha की highest mountain peak है important question है याद रखना है राखी गड़ी very very important question पूछा जा सकता है बहुत ज़्यादा chances है राखी गड़ी यह जो हरपन site है यह आपको कहां देखने को मिलती है options आपके सामने है किस state में आपको राखी गड़ी नामक Indus Valley site या हरपन site आपको देखने को मिलती है तो correct answer इसमें से आपका बनेगा option number A हर्याना याद रखना है बहुत important question है मीदम मेफी एक ancestor की worship होती है ठीक है जो हमारे पूरवज होते हैं उनकी पूजा की जाती है ठीक है जैसे पितरपक होता है तो वैसे ही यहाँ पे मीदम मीफी है लेकिन यह मीदम मीफी है कहां का फेस्टिवल या आप बोल सकते हो worship festival कहां का है यह आपको यहाँ पे बताना है तो असाम, अरुनांचल प्रदेश, अरुनांदर प्रदेश या उत्तर प्रदेश तो correct answer इसमें आपको बनेगा option number A that is असाम का यह जो है मीदम में फी एक ancestor worship festival है सत्रिया dance से बहुत ज़्यादा question पूछा जाता है तो सत्रिया dance कहां से related है यह भी जो है असाम से related है याद रखना है आपको ठीक है आगे बढ़ें तो next आपका है who argued that in the face of high deficit people save more किसने कहा था कि जब high deficit होता है ठीक है जब मंदी high होती तो जो people होते हैं बहुत ज़्यादा save करते हैं बचाते हैं पैसा तो यह आपके लिए बहुत ज़्यादा important के साथ-साथ confusing question भी है क्योंकि option सारे ही सारे को जो है वो economics से related है तो option A David Ricardo ने यह कहा था कि in the face of high deficit people save more people ज़्यादा save करते हैं David Ricardo is the right answer अब देखो यह दो चीज़े GDP में से जब हम depreciation minus करते हैं तो हमारा NDP मिलता है NDP मतलब net domestic product ठीक है gross domestic product में से जब हम depreciation minus करते हैं तो net domestic product मिलता है और जब GNP में से हम depreciation minus करते हैं तो net national product gross national product में से अगर हम depreciation minus करेंगे तो net national product मिलेगा और gross domestic product में से अगर हम यहाँ पे depreciation minus करेंगे तो net domestic product मिलेगा direct question आएगा कि GNP में से हम क्या subtract करें कि हमको NDP मिलेगा तो आप कहोगे depreciation यह से भी पूछ सकता है कि GNP में से अगर हम depreciation को subtract करेंगे तो हमें क्या मिलता है तो आपका NNP मिलता है तो इस तरीके से घुमा फिरा के question पूचा जाएगा याद रखना है यह आपका question है कि approximate how much percentage of total water on the surface of earth is accounted for by the oceans तो 97% of water जो है वो oceans के द्वारा आपका यहाँ पे account किया जाता है next है आपका during the rule of which of the following dynasties did Timur और Tamiriyan invaded India in 1398 तो वो था Tughlaq dynasty या Tughlaq once के समय में Timur ने invade किया था तो बहुत ज़्यादा important question Tughlaq ने invade किया था 13, sorry Tughlaq के समय में Tughlaq dynasty में 1398 में Timur ने invade किया था इंडिया पे ठीक है लुटा था hundredth amendment जो सवा आपका समविदान संशोधन देखने को मिलता है किसके द्वारा signed किया गया था Manmohan Singh, Pranab Mukherji, Gandhi जी या फिर all तो ये जो सवा समविदान संशोधन था amendment था ये sign किया गया था प्रणब Mukherji के द्वारा उस समय प्रसिडेंट है वो, ठीक है आगे बढ़ते हैं, स्वाराज is my birthright and I shall have it ठीक है स्वाराज मेरा जन्मसिद अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा ठीक है, किसने कहा ये कहा आपका, बाल गंगाधर तिलक ने next हम देखें, तो river that flows both through West Bengal और Sikkim वो river, जो West Bengal और Sikkim दोनों से flow करती है, correct answer यहाँ पर बनेगा, option C, तीस्ता नदी वो है, आगे हम देखें, GST included in which act, तो GST को कौन से act के तहत include किया गया था तो यहाँ पर correct answer आपका बनेगा, option A that is 101 amendment act था, और 122 122nd bill था, और maximum GST अगर आपसे पूछें, तो 28% GST maximum होती है कितने slabs हैं GST में options, जो है आपको जो correct answer है, वो comment box में बताना है Rutela Pandu Gaz, यह जो festival है, यह कहाँ का festival है, तो आपका होगे नेलोर का, ठीक है folks song famous in West Bengal Assam and Bangladesh, तो उसका नाम है भवया यह कहाँ का famous folks song है तो West Bengal का भी है, Assam का भी है और Bangladesh का भी है article जो की OBC के बारे में बात करता है तो उसका नाम कौन सा article है 338 B का 1 जो की OBC के बारे में बात करता है अलतूनिया ने रजिया सुल्तान को imprison कर लिया था, कहाँ पर तो किलाय मुबारक in भटिंडा में अलतूनिया ने ब्राजिया को जेल में डाल दिया था Next हम देखें तो Hindu Marriage Act कब आया था important है 1955 में Hindu Marriage Act आपको देखने को मिलता है याद रखेंगे important question होने वाला है यह years से भी question बनते है I hope आपको questions और class करने में मज़ा हरी होगी बहुत important questions है यह भी आपको नहीं पता चलेगा जब आप entrance exam दोगे तब पता चलेगा और ऐसा भी नहीं है कि एक वीडियो से आपको सब कुछ कवर हो जाएगा लगातार आपको हर एक वीडियो देखनी है जो आ रही है वो भी और जो अल्रेटी लगी हुई है प्लेइलिस्ट में बनी हुई है वो ऐसा ही नहीं है ठीक है बढ़ियां माल उसमें है वो माल फूक लो ठीक है साही direction में बोल रहा हूँ भाई माल फूक लो का मतलब है कि आप वो जो classes है उनको आप अच्छे से पढ़ लो ओके और हर एक class को revise कर लो और यहाँ पे आपकी मर्जी है पीट बैच जोइन करना है तो वो तो मैंने आपको बतायी है बट classes जरूर से करनी महनत मतलब overall करनी पड़ेगी आपको एक दो class से नहीं होगा अब कैसे करना है क्या करना है वो तो आपको ही तैय करना पड़ेगा यहाँ कोशन देखे 61st amendment जो हुआ था इसमें voting age को कम कर दिया गया था 21 से 18 तो वही आप अब देखते हो कि 18 साल का अगर कोई बच्चा है या adult है तो वो जो है vote के लिए eligible हो जाता है voting करने के लिए यहाँ पे आप देखोगे तो spring tights और neep tights के बीच में कितने दिन का difference रहता है तो 7 दिन का difference आपको देखने को मिलता है चमपा यह 16 महा जनपद में से एक है चमपा जिसका capital है जो capital है यहाँ पे अंग ठीक है तो अंग के चमपा इसका capital है directive principle of state policy यह हमादा लिया गया है Ireland के country से यह हमने concept लिया है Indian constitution में और right to equality हमें article 14 से 18 के बीच में देखने को मिलता है reorganization of states की बात करें तो 1956 में हमें reorganization of states देखने को मिलता है और अगर हम age of भगत सिंग की बात करें जब उन्हें फांसी पे लटकाया गया था तब वो 23 साल की उम्र थी उनकी याद रखना है आपको हिंदू सक्षेशन एक्ट जैवो 1956 का वो पास कब हुआ तो वो पास हुआ 2005 में तो था यहाँ पे आंसर बनेगा याद रखना है ऑप्षन बी इस दर राइट आंसर नेस्ट आप से अगर पूचा जाए कि इस गोवा को एक राज जी का दरज़ा कब मिला कि संसोधन से मिला तो वो मिला 56 अमेंडमेंट और 1987 में यह गोवा राज बना ठीक है Poverty and Un-British Rule in India एक इंपोर्टेंट बुक है जो की दादा भाई नारोजी के द्वारा लिखी गई है मकर विलक्कू यह जो फेस्टिवल है यह आपका केरला का एक बहुती फेमस और मोस्ट नोन मोस्ट आग्जड बार बार पुछे जाने वाला कोशन है मकर विलक्कू केरला का इलेक्शन कमिशन किस आर्टिकल में आता है तो इलेक्शन कमिशन आता है आपका आर्टिकल नंबर 324 Option B is the right answer और अथर वेदा में कितने खंड हैं तो अथर वेदा में 20 खंड हैं याद रखना हैं आपको मुसी रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है तो मुसी रिवर क्रिष्णा रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है जो भी student batch को जॉइन करना चाहते है paid batch जॉइन करना चाहते है तो description box में साथी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा yellow color की जो strip है उस पे लिखा हुआ है WhatsApp नंबर हमारा तो वहाँ से आप हमसे contact करके चीजों को join कर सकते हो crash courses की तरह available है और e-book भी एक available है तो e-book में आपको computer का सब कुछ निचोड़ reasoning का निचोड़ और जो mental aptitude है commercial maths है उसका निचोड़ मिल रहा है तो वो तो आप लोग ज़रूर से लेजिए उसमें one linear questions हमने दे दिये हैं और बहुत कुछ आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा ठीक है current affairs की भी अप जो e-book है उसके साथ दी जा रही है उसका भी link आपको description box में दिया होगा है start करते हम यहाँ पे देखो first question है displays a list of utility configure the computer system and install software and hardware control panel है वो एक option थोड़ा बहुत कर रखा है जैसे की handling कर रखी है desktop की या laptop की तो आप लोग answer कर ले जाओगे video graphics area connectors are those which connect the monitor to a computer's video card and has कितने holes होते है तो जो connector होता है video graphics area को VGA जो connect करता है उसको 15 holes होते है उसमें यह आपको याद रखना है while dash data transfers from the customer's machine to the server आप लोग जो आपका facebook है जो आपका instagram है या मैं मान लेता हूँ आपका whatsapp ही है आप क्या करते हो image को send करते हो या upload करते हो तो क्या होता है वो आप customer हो customer की machine से मतलब आपकी machine से आपकी mobile phone से वो picture वो image वो video वो audio call वो voice message आप भेज रहे हो या कह सकते हो आप upload कर रहे हो facebook पे आप upload करते हो images ठीक है instagram पे आप images को upload करते हो ठीक है तो वही पूचा गया है while uploading data transfers from customers मतलब आप से और server को मतलब instagram के server को चली जाती है वो image ठीक है आगे बढ़ते email service providers के कुछ examples यहां पे दिये हुए है जैसे आप से question बन सकता है कि आपको चार पांच option दे दे और पूचेगा इसमें से कौन सा email service provider है या उल्टा भी पूच सकता है इसमें से कौन सा email service provider नहीं है तो आपको यह examples थोड़े से ध्यान रखना है आउट्लुक जीमेल और यांडेक्स ओके बा हो जाएगा देखो hyperlink का जो shortcut होता है वो होता है control plus K और जो अगर आप बात करोगे control H से क्या होता है तो वो होता है replace का ठीक है याद रखना है यह custom print अगर आपने कोई एक PDF है आपके पास आपको चाहिए कि यार इसमें first page तो काम का नहीं है मेरे second page काम का है और third page काम का है तो जब आप custom print का option जब आप control P करोगे तो custom print का option आएगा उसमें आप जो pages आपको print करने उन pages का आप number डाल दो enter कर दो वो pages आपके निकल आएगे तो वो option कौन सा है custom print का ठीक है याद रखना है next है आपका F5 जो F5 आपका function की होता है keyboard में उससे क्या होता है देखो दो चीज़े ह होती है आप जब normal desktop पे अपना desktop पे normal handling कर रहे होते हो data अगरे की तो वहाँ पे आप refresh कर सकते हो जब आप desktop पर होगे और जब आप browser खोले होगे तब उस समय आप F5 दबाओगे तो आपका वो browser है वो reload होने लगेगा pages तो यह दोनों चीज़ आपको ध्यान रखना है F5 से ही हो यह app download कर लो यह software download कर लो आपकी memory एकदम free हो जाएगी कभी-कभी आपको message आता होगा कि your memory is full please download this software xyz so that आपका जो memory है वो खाली हो कर देगा वो तो वैसी आपके जो messages होते हैं जबड़दस्ती के आपके सामने होते हैं कि यह download कर लो download कर लो वो trojan type का होता है यह malware का नाम है तो याद रखना है आपको ठीक है जो आपकी computer का effect करेगा disguise software एक धोके बाज वाला software होता है जो just आपकी information को track करता है और फिर आपको hacking वगेरा हो जाती है contains the formulas and features needed to create data intense spreadsheet तो जो आपको बहुत सारे features देखने को मिलते हैं जैसे कि आपको title bar होता है फिर होता है menu bar और menu bar के नीचे क्या होता है ribbon तो ribbon वो चीज होती है जहां पे आपको सारे commands और formulas features वगेरा आपको देखने को मिलते हैं तो ऐसा place जहां पे आपको formula, command, features वगेरा देखने को मिलते हैं उसको क्या गयते हैं तो ribbon कहते हैं यह याद रखना है सबसे पहले आपका title bar आता है यहां पे आपका document का name लिखा रहता है minimize का button रहता है maximize का button रहता है और close का button रहता है उसके बाद आपका आता है menu bar ध्यान रखना है menu bar के बात आता है कौन सा ribbon और फिर यहां पे side म scroll bar होता है, scroll में भी vertical bar scroll और horizontal scroll होता है, फिर सबसे नीचे होता है status bar जहां पर आपको दिखाता है कि कितने words आपने type की है कौन सी आपकी number की sheet खुली हुई है and so on, ठीके तो ये सब चीजे थोड़ा सा याद रखना है shading option in MS Word 365 तो जैसे कि आपने कुछ लिखा text, जैसे कि आपको उपर दिख रहा है computer questions लिखा है, computer questions को मैंने select किया और फिर ये shading option आता है, उस shading option को use करके मैंने उसका जो background है ना वो black कर दिया, तो याद रखना है जब हम shading option use करेंगे तो वो जो text के behind में मतलब text के पीछे में जो background है उसका वो change हो जाता है, ठीक है आगे बढ़ते हम आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये चीज़ बता दूँ कि ये ebook के बार में मैंने बताई दिया है, आप लोगों को ठीक है बाकी ये paid batch है, इसको भी आप ले सकते हो और crash course की तरह की यहां पे आपको चीज़े देखने को मिलेंगी बहुत detail में और हर एक subject का content जो है वो दिया जा रहा है पूरी proper तयारी आपकी systematically हो जाएगी description box में आपको सभी चीज़ों का link दिया हुआ है हम आगे बढ़ते है तो next अगर हम बात करें if a value of cell column A and row 10 is to be referred in a function or formula तो अगर आपका जैसे की column A है जो column होती है वो खड़ी-खड़ी होती है spreadsheet आप खोल के देखना जो खड़े-खड़े होते हैं वो होते हैं column और जो लेटे-लेटे होते हैं वो क्या होते हैं rows और column और rows का intersection क्या कहला आता है cell ठीक है यहां से भी question बनता है बस अच्छा अब जो column होते हैं उनकी labeling letters से होती है A, B, C, D and so on last जो column होता है उसका address X, F, D होता है ठीक है row की बात करें row में आपका 1, 2, 3, 4, 5, 6 ऐसे जो verticals होती है vertical line वो row कहलाती है जिनका numbering 1, 2, 3, 4, numerically होता है ठीक है तो जो क्या बताया मैंने column है खड़ी-खड़ी होंगी और उनका alphabetical order होगा A, B, C, D, E, F, G, H में गिनी जाएंगी जो row होंगी वो लेटी होई होंगी और उनका जो numbering होगी वो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 से होगी ठीक है तो अगर हम किसी एक cell के address को बताना चाहें तो हम पहले उसका column number लिखेंगे A में है, B में है, C में है, D में है, किस में है फिर उसका row number लिखेंगे तो A10 अगर आपको दिख रहा है इसमें A जो है वो column का number है और 10 जो है वो row का number है तो A column में दसवी row A10 ये दिखाएगा cell का address ठीक है और एक चीज अगर आप देखोगे Excel में एक cell होता है ठीक है, तो जो पुछेगा आपसे पूछता है, नमबर्स किस तरीके से align होते हैं और लेटर्स किस तरीके से align होते हैं तो जो लेटर्स होते हैं वो हमेशा left align होते हैं और जो नमबर्स होते हैं वो right align होते हैं रट लो इसको पूछा जा सकता है बहुत basic सा लेकिन important और confusing वाला question है हम बढ़ते हैं आगे the main memory या the memory unit that communicates directly with the CPU उसे हम कहते हैं main memory next आप से पूछ रहा है कि third party cookies जो होती हैं वो आपका जो data होता है उसको track करती हैं और आपकी जो privacy है उससे खिलवाल करती हैं कौन? third party cookies gateway क्या होता है एक passage होता है that connects two networks that may work on different networking models जो different different models पर based हो और वो अपना काम कर रहे हो तो gateway वो होता है जो आपको connect करता है two networks को two networks को ठीक है two networks को आगे बढ़ते हैं registers to registers is a high speed device used in CPU that is utilized to store data temporarily during processing तो processing के time पर registers का बहुत ज़्यादा मात्व होता है एक high speed device होता है जो की CPU में use किया जाता है जिससे जो temporary basis पर data storage है वो यहाँ पर हो सके processing के दौरान आगे बढ़ते हैं next यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि the instructions that is not to be executed immediately is placed in IBR तो IBR का full form instructions buffer registers next भी आपको यह इसका full form याद रखना है SSD का full form solid state drive होता है जिसे हम electronic disk भी बोलते हैं ठीक है आगे हम देखें तो which port is called as mouse port तो ps2 होता है जहां पर आप जब mouse का वो जो data cable की तरह के सा होता है उसको आप plug करते हो वो support को क्या बोलते हैं तो ps2 उसका नाम होता है याद रखना है mouse को जहां पर हम plug करते हैं लगाते हैं ठीक है which folder is used to store deleted emails तो आप अगर email आया है आपको और आप वहां से delete करते हो तो जो trash होता है न trash में आपका जाके email वो बसा रहता है वहां पर भी अभी भी available रहता है आप लोग check करके देखना है एक बार mail खोलना, delete करना mail देखना trash जो आपका है options करोगे three lines आती है वहां पर option करना trash दिखाएगा एक option वहां से जाके choose करना तो वहां पर दिखाएगा आपको ठीक है आगे बढ़ते हैं which is not a library office software suite program तो library office excel first browser to display images in line with text instead of displaying images in a separate window यह आपका होगा mosaic browser ठीक है okay so next है हमारा switch a switch is a networking device that filters network traffic while connecting multiple computers और communicating device switch एक networking device होता है जो कि बहुत सारे computers को connect करता है और best path देता है कि हाँ जाओ भाई यहाँ से जाओ easily तुम पहुँच जाओगे connect कर लोगे ठीक है एक होता है switch और एक होता है hub ठीक है और एक होता है bridge तो यह तीनों चीज़ आपको याद रखनी है key loggers key loggers kind of आपका यहाँ पे hacking की तरीके से ही होता है आप कुछ टाइप करते हो तो वो key logging के थुरू आपके जो भी आपने type किया है प्रेस किया है वो key आपकी record हो जाती है और उससे आपका login name आपका password आपका debit card details आपकी credit card details hack कर दी जाती है तो key loggers record everything you type on your PC in order to obtain your login name passwords and other sensitive information ओके अगर हमें Excel sheet हमने खोल रखी है सारी की सारी rows जो है rows हमने बताया लेटी हुई होती है verticals होती है ठीक है तो सारी की सारी अगर हमें rows select करनी है तो हम shift के साथ space bar दबाएंगे सारी की सारी rows जो है वो select हो जाएंगी अगर column select करना है सारा का सारा column A column पूरी select करनी है A नाम की column पूरी select करनी है तो उसको आप control और space bar दबाओगे तो पूरा A नाम की column select हो जाएगी अगर row select करना है first row select करनी है लेटी हुई row तो shift के साथ space bar दबाओगे तो यह select हो जाएगी पूरी row याद रखना है भाई important है अगला question है जो आपका bandwidth bandwidth is a bit rate of available or consumed information capacity typically in metric multiples of bits per second तो इस तरीके से हमने कुछ computer के important questions देखे हैं बाकी मैंने आपको बता रखा है feedback आप सभी के लिए available है crash courses की तरह ही है यह हर एक subject का details आपको चीज़े मिलेंगी to the topic आपको content मिलेगा relevant content मिलेगा doubt discussion, mock test practice, previous year questions और practice test बहुत कुछ यहाँ पे special classes भी आपको देखने को मिलेंगी description box में आपको सभी चीज़ों का link दिया हुआ है ebook में आपको computer की भी ebook मिल रही है तो उसको आप ले सकते हो अगर आपका कल भी paper है तो यह ebook आपको बहुत ज़्यादा help करेगी क्योंकि कम समय में एक effective तरीका यह ebook होने वाला है बाकी आप लोगों की मर्जी है description box में सभी चीज़ों का link दिया हुआ है family मैंने तो family को subscribe कर लो जिससे आने वाले दिनों में जो classes आएंगी उनका notification आपको मिलता रहेगा और हर एक class की जो playlist है वो मैंने आपको दिखाई तो free और paid दोनों ही चीज़े दिखा दिया है अब जी लो अपनी जिंदगी लेकिन मैंनत करना है भूलना नहीं है दट कर मैंनत करना है और selection लेकर रहना है और तुम ही selection लोगे भाई ठीक है बट मैंनत करो पढ़ो सब चीज़े अराम से पढ़ो जरूर से selection होगा फिलाल के लिए end करते हैं जय हिंद जय भारत शेयर जुरू कर देने अपने सबी friends के बीच में